Hello guys, welcome to our channel Shiksha Alliance. Shiksha Alliance में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और हमारी सीरीज चल रही है भारतीय संविधान की, और उसके तहत हम पढ़ रहे हैं प्रमुख ब्रिटिश कालीन अधिनियम। और अब तक हमने देख लिया कि कौन से अधिनियम है वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के समय आए थे और कौन से अधिनियम है वो ब्रिटिश ताज के समय आए थे। और आज हम तीन प्रमुख अधिनियम देखेंगे, जिसमें से 1909 का अधिनियम, 1919 का अधिनियम और 1935 का अधिनियम। और प्रतियोगिता परीक्षाओं में अगर सबसे ज़्यादा सवाल किसी अधिनियम से पूछे जाए तो ये तीन अधिनियम सबसे प्रमुख है। हालांकि बाकी भी प्रमुख है, लेकिन ज़्यादातर सवाल है वो इन्हीं अधिनियमों के इर्द गिर्द आते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे भारत परिषद अधिनियम 1909 की। इस अधिनियम को मॉर्ले मिंटो सुधार भी कहा जाता है। ये हालांकि वाइसराय और भारत सचिव के नाम पर ही होता है और इसी के आधार पर इसको मॉर्ले मिंटो सुधार अधिनियम कहा जाता है। और सबसे इम्पोर्टेंट है, स्टार लगा दीजिए, इसकी की प्रबल संभावना है कि आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में पूछा जा सकता है कि किस समिति की सिफारिश पर है वो 1919 का भारत परिषद अधिनियम लाया गया, तो वो है अरुंडेल समिति। इसके तहत है वो केंद्रीय विधान परिषद की सदस्य संख्या 60 कर दी गई, जो कि पहले 16 थी, यानी पहले 16 थी और 16 से बढ़ाकर है वो 60 कर दी गई केंद्रीय विधान परिषद की सदस्य संख्या। प्रांतीय विधान परिषद की सदस्य संख्या में भी बढ़ोतरी कर दी गई और जो बड़े प्रांत जैसे मुंबई, मद्रास, बंगाल, उत्तर प्रदेश, इनमें है वो संख्या 50 कर दी गई और बाकी कुछ जगह छोटे प्रांत है उनमें 30 कर दी गई। जैसे हम आज के टाइम में देखते हैं हमारे संविधान में ये था कि मंत्री जो है वो 15% से अधिक नहीं हो सकते हैं कुल सदस्य संख्या के। तो जैसे दिल्ली है वहाँ पे है वो इतना पॉसिबल नहीं है, तो उसके लिए वो रिलैक्सेशन दे के कुछ है वो 10% वगैरह ऐसा कर दिया गया। तो यही प्रावधान यहाँ पे भी था कि जो बड़े प्रांत हैं उनकी सदस्य संख्या ज़्यादा कर दी गई और जो छोटे प्रांत हैं उनको उनके प्रतिनिधित्व के हिसाब से वो संख्या निर्धारित कर दी गई। इसके बाद देखते हैं इस अधिनियम के तहत पृथक निर्वाचन प्रणाली की शुरुआत की गई और मुसलमानों के लिए है वो पृथक निर्वाचन की व्यवस्था। यहाँ पे अगर सांप्रदायिकता का अगर शुरुआत की जाए तो वो यहाँ से हुई है 1909 का, जो कि मुसलमानों के लिए है वो पृथक निर्वाचन है वो प्रावधान किया गया था। और अंग्रेजों का यही मोटो था कि फूट डालो और राज करो, यानी ज़्यादा से ज़्यादा फूट डालो और उससे उनको प्रशासन करने में और आसानी होगी। तो यहाँ पे ये कदम उठाया गया। हालांकि इस निर्वाचक प्रणाली को है वो और विस्तृत कर दिया जाएगा, जैसे अभी खाली मुसलमानों के लिए, बाद में इसको और दायरा बढ़ा के और विस्तृत कर दिया जाएगा।
सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि इसमें सबसे पहले वाइसराय की कार्यकारिणी में है वो दो भारतीय सदस्यों को है वो नामित किया गया था। ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका ध्यान रखना। के सी गुप्ता और सैयद हुसैन बिलग्रामी, के सी गुप्ता, सैयद हुसैन बिलग्रामी, इन दो सदस्यों को वाइसराय की कार्यकारिणी में है वो भारतीय सदस्यों के रूप में है वो नामित किया गया। पहले ये था कि बजट पर आप बहस कर सकते हैं, प्रश्न पूछ सकते हैं, लेकिन अनुपूरक प्रश्न पूछने की अनुमति नहीं थी। और लेकिन इस अधिनियम के तहत है वो आप बजट पर बहस कर सकते हैं, प्रश्न पूछ सकते हैं और अनुपूरक प्रश्न भी पूछ सकते हैं। ये भी इस अधिनियम के तहत है वो प्रावधान कर दिया गया था। अब देखते हैं भारत शासन अधिनियम 1919, इसके तहत है वो क्या प्रावधान किए गए। इसको मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से भी जाना जाता है। और सबसे पहले अगर किसी अधिनियम में ब्रिटिश सरकार ने ये बताया था कि वो भारत में उत्तरदायी शासन की है वो स्थापना करना चाहती है। इस अधिनियम के तहत है वो विकेंद्रीकरण को ध्यान में रखते हुए केंद्रीय और प्रांतीय सूची को है वो अलग कर दिया गया और राज्यों पर केंद्र का नियंत्रण है वो थोड़ा कम कर दिया गया। तो यहाँ पे है वो सेंट्रल लिस्ट और स्टेट लिस्ट बांटी गई। जैसे हम देखते हैं कि हमारे भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची है सेवन शेड्यूल में, तो यहाँ पे भी यह शक्तियों का विभाजन कर दिया गया है, जिसमें कि स्टेट लिस्ट, सेंट्रल लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट, यानी सेंट्रल लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट, यानी राज्य सूची, संघ सूची और समवर्ती सूची। तो इसी के तहत यहाँ पे भी इस प्रकार से इसको विभाजन कर दिया गया। पहले हमने देखा था कि नगर पालिकाओं के तहत है वो अप्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली है वो प्रारंभ हुई थी, लेकिन इस अधिनियम के तहत है वो प्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली को अपना लिया गया था। 1909 में हमने देखा था कि सांप्रदायिक निर्वाचक प्रणाली है वो 1909 में हमने देखा था, तो वो उस समय है वो मुस्लिम्स तक है वो उसमें सीमित थी। अब इसको और विस्तृत करते हुए सिखों को भी इसमें शामिल कर दिया, ईसाई को भी शामिल कर दिया और आंग्ल भारतीयों को भी है वो शामिल कर दिया। निर्वाचक यानी पृथक निर्वाचक ये था कि मुस्लिम कैंडिडेट को मुस्लिम ही वोट देंगे, और यहाँ पे सिखों को भी उसमें शामिल कर दिया, ईसाइयों को भी शामिल कर दिया और आंग्ल भारतीयों को भी इसमें इंक्लूड कर दिया। यानी सांप्रदायिकता का एक तरह कह सकते हैं और विस्तार इस अधिनियम के तहत है वो किया गया। हमने देखा था कि अठारह सौ अट्ठावन का जो भारत शासन अधिनियम आया था उसमें ये था कि नियंत्रक मंडल और निदेशक मंडल को समाप्त करके उसके स्थान पर है वो भारत सचिव पद का है वो सृजन किया गया था। और भारत सचिव और उसकी परिषद थी जो कि पंद्रह सदस्यीय परिषद थी, उसका वेतन या राजस्व है वो ब्रिटिश राजस्व से न देकर भारतीय राजस्व से उसको वेतन भत्ते दिए जाते थे। और अब उसमें संशोधन करके भारत के स्थान पर है वो ब्रिटिश राजस्व से उनको है वो वेतन भत्ते दिए जाने लगे। ये भी इम्पोर्टेंट है।
केंद्र में द्विसदनीय व्यवस्था की स्थापना की गई। अब ये दो क्वेश्चन यहाँ से इंपॉर्टेंट है, जो कि 1919 और 1935 के बीच में कन्फ्लिक्ट करता है कि कौन सा इसमें सही होगा। दूसरा है कि प्रांतों में द्वैत शासन, प्रांतों में द्वैत शासन। अब केंद्र में द्विसदनीय व्यवस्था पूछे तो ये होगा, अगर प्रांतों में द्विसदनीय व्यवस्था पूछे तो 1935 होगा, प्रांतों में द्विसदनीय व्यवस्था पूछे तो 1935 होगा, केंद्र में द्विसदनीय व्यवस्था पूछे तो 1919 होगा, और प्रांतों में द्वैत शासन पूछे तो 1919 और केंद्र में द्वैत शासन पूछे तो वो 1935 होगा। ये यहाँ पे कॉमन चीज़ है, लेकिन इसको ध्यान रखना है कि इसमें कन्फ्यूजन होने से क्वेश्चन है वो गलत हो सकता है। तो इसमें दो तीन बार आप इसको बार बार इसको देखना कि केंद्र में द्विसदनीय व्यवस्था, प्रांतों में द्विसदनीय व्यवस्था, केंद्र में 1919 के तहत और प्रांतों में द्विसदनीय व्यवस्था 1935 के तहत, प्रांतों में द्वैत शासन वो आएगा 1919 के तहत, केंद्र में द्वैत शासन 1935 के तहत। और हमने पहले देखा था कि द्वैत शासन है वो 1765 से लेकर बहत्तर के बीच में भी था। वो ये था कि 1765 में क्लाइव ने स्टार्ट किया था और 1772 में उसको वॉरेन हेस्टिंग्स ने है वो उसको समाप्त कर दिया था। द्वैत शासन का जनक है सामान्यतः है वो लियोनार्ड कार्टिस को कहा जाता है और इसी अधिनियम के तहत है केंद्रीय बजट और राज्य बजट को अलग कर दिया गया था। और बजट से संबंधित एक समिति आई थी जिसका ध्यान रखना कभी कभार क्वेश्चन आ सकता है, एक वर्त समिति जो कि बजट से संबंधित थी। भारत में लोक सेवा आयोग का गठन है वो इसी अधिनियम के तहत है वो किया गया, यानी लोक सेवा आयोग का गठन भी इसी अधिनियम के तहत हुआ। प्रांतों में द्वैत शासन, अब ये कि प्रांतों में द्वैत शासन तो स्टार्ट हो गया, लेकिन उसकी शुरुआत कब हुई तो वो हुई है एक अप्रैल 1921 को। अगर सीधा क्वेश्चन ये आ जाए कि प्रांतों में द्वैत शासन की शुरुआत कब से हुई तो वो 1921 से, और प्रांतों में द्वैत शासन किस अधिनियम के तहत है वो शुरू हुआ था तो वो होगा 1919 का एक्ट। अगर यह ध्यान रखना, फिर वही क्वेश्चन है कि केंद्र में अगर द्वैत शासन पूछ ले तो वो 1935 होगा, ना कि 1919 होगा। और केंद्र में द्विसदनीय व्यवस्था पूछे तो 1919 और प्रांतों में द्विसदनीय व्यवस्था पूछे तो 1935 होगा। प्रमुख ब्रिटिशकालीन अधिनियम में इस अधिनियम के तहत महिलाओं को है वो मताधिकार की व्यवस्था दी गई थी। महिलाओं के लिए मताधिकार पहली बार है वो इस अधिनियम के तहत किया गया। और मताधिकार का है वो सीमित था यहाँ पे, जो कि संपत्ति कर और शिक्षा इनमें योगदान था, वो ही लोग है वो मताधिकार का प्रयोग कर सकते थे, यानी विस्तृत है सभी के लिए वो मताधिकार की व्यवस्था का प्रावधान नहीं किया गया था।
इस अधिनियम के तहत निर्णय लिया गया कि एक वैधानिक आयोग का गठन किया जाएगा जो हर दस बाद, बाद अपनी रिपोर्ट देगा। यानी जैसे ये एक्ट आ गया 1919 का, तो उसके है वो समिति का गठन किया जाए, नहीं वैधानिक आयोग का गठन किया जाएगा जो दस वर्ष बाद है वो इसको देखेगा, इसका मूल्यांकन करेगा कि ये कहाँ किस हद तक सफल हुआ और कौन कहाँ पर इसकी वो कमियाँ रह गई। तो जो अंतिम अधिनियम आगे का अधिनियम आएगा उसमें है वो उसको सुधार कर सके, उसके लिए वैधानिक आयोग के गठन का इस इसी अधिनियम के तहत है वो प्रावधान कर दिया गया। अब पढ़ते हैं भारत शासन अधिनियम 1935। सबसे इम्पोर्टेंट अधिनियम इसी को ही कह सकता है, क्योंकि भारत के संविधान में यहाँ से बहुत कुछ चीज़ें हैं वो अडॉप्ट की गई है। यानी ये एक भारतीय संविधान का अगर बनाने का कोई अगर एक तरीके से इसको आधार मान सकते हैं कि इसको देख के है वो हमने संविधान में कुछ चीज़ें हैं वो अडॉप्ट करने का प्रयास किया। ये एक महत्वपूर्ण अधिनियम था जिसमें 321 अनुच्छेद थे, 10 अनुसूचियां और 14 भाग वर्णित थे। यानी 321, 10 अनुसूचियां और 14 भाग वर्णित थे। जैसे आज के भारतीय संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद हैं, हालांकि अभी 12 अनुसूचियां हो गई। मूल संविधान में अनुसूचियों की संख्या 8 थी और भाग 22 है। तो इसी के तहत 1935 में देखा जाए तो 321 इसमें अनुच्छेद थे, 10 इसमें अनुसूचियां हैं और 14 इसके भाग हैं। इस अधिनियम के आने से पहले एक साइमन कमीशन आया था, जो हमने 1919 के अधिनियम ये देखा था कि 10 साल के बाद है वो वैधानिक आयोग का गठन किया जाएगा, तो हर 10 साल बाद है वो एनालिसिस करेगा कि इसमें क्या कमियां रह गई और अगले अधिनियम में उस कमियों को एज ए सुधार के रूप में अपनाया जा सके। इसके लिए वो साइमन कमीशन का है वो गठन किया था। जब ये साइमन कमीशन आया तो इसका बहुत विरोध हुआ था, और विरोध होने का अगर इसका सबसे बड़ा रीज़न देखा जाए तो इसमें जितने भी सदस्य थे उनमें एक भी भारतीय सदस्य नहीं था। इसी कारण इसको श्वेत कमीशन भी कहा जाता है, क्योंकि सारे गोरे लोग थे, भारत वाला कोई भी शामिल नहीं था। और इसका पुरजोर है वो विरोध हुआ था, 1928 के आसपास ही आया था। और इसी के समय वो लाठीचार्ज हुआ था जिसमें लाला लाजपत राय भी शहीद हो गए थे। उन्होंने कहा था कि ये जो ये ता, ताबूत में है वो कील साबित होगी अंग्रेज़ों के लिए। और इसके बाद है वो नेहरू रिपोर्ट और गोलमेज सम्मेलन के प्रसाद है वो इस अधिनियम को लाया गया, यानी नेहरू रिपोर्ट 1928 में, जो कि एक नेहरू प्रस्ताव वो पा, पास पारित किया गया था। और इस अधिनियम के कई सारे प्रावधान आज भी भारतीय संविधान में भी सम्मिलित है, इसीलिए सब ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है।
अखिल भारतीय संघ की स्थापना की गई। इस अधिनियम के तहत है वो केंद्र और इकाइयों के बीच में तीन सूचियों का विभाजन कर दिया गया, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची, और अवशिष्ट शक्ति को है वायसराय को दे दिया। जैसे आज के समय में हम देखते हैं, जैसे सेवन्थ शेड्यूल में दिया गया कि संघ सूची है, राज्य सूची है और समवर्ती सूची है, और अवशिष्ट शक्ति है वो केंद्र के पास में रहेगी ये भी। अब यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट है कि प्रांतों में वो द्वैत शासन की व्यवस्था खत्म कर दी गई और केंद्र में द्वैत शासन है वो शुरू कर दिया गया। ये यहाँ पे देखते हैं कि 1919 में है वो प्रांतों में द्वैत शासन था और 1935 में है केंद्र में द्वैत शासन कर दिया गया। इस अधिनियम में सांप्रदायिकता का विस्तार करते हुए दलित, महिला और मजदूर के लिए भी है वो अलग से निर्वाचन की व्यवस्था कर दी। हम देखते हैं कि 1909 में ये था मुस्लिम तक, 1919 में इसको बढ़ाकर है वो सिख, ईसाई और एंग्लो इंडियंस के लिए कर दिया गया, और 1935 में इसमें है वो दलित, महिला और मजदूर को भी इसमें शामिल कर दिया गया, यानी वो कंटिन्यूस सांप्रदायिकता का है वो विस्तार होता जा रहा था। अट्ठारह सौ अट्ठावन में जो भारत परिषद गठित की गई थी उसको इस अधिनियम के तहत है वो समाप्त कर दिया गया। जो 15 सदस्यीय भारत परिषद का गठन भारत सचिव के लिए किया गया था उसको इस अधिनियम के तहत है वो समाप्त कर दिया गया। आरबीआई का गठन किया गया। उन्नीस सौ सैंतीस में संघीय न्यायालय की स्थापना भी की गई और राज्य सेवा आयोग और संयुक्त सेवा आयोग की स्थापना भी की गई। इस अधिनियम संबंधित कुछ कथन है, जैसे कि पंडित नेहरू ने कहा कि अनेक ब्रेक वाली इंजन रहित गाड़ी है और जिन्ना ने इसे पूर्ण सड़ा और मूल रूप से बुरा कहा। तो ये स्टेटमेंट भी कभी कभार पूछ लेते हैं, तो इनका भी ध्यान रखना है। अब एक बार जल्दी से रिकैप कर लेते हैं हमने क्या क्या पढ़ा है। तो हमने सबसे पहले पढ़ा था कि भारत सुधार, अब भारत परिषद अधिनियम है जिसे मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम भी कहा जाता है, और इसमें मेन मेन ये पॉइंट ध्यान रखना है कि किस समिति की सिफारिश पर है वो पारित किया गया था। और उसके बाद में इसमें है वो सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली देखी थी, बजट पर बहस करने, और सबसे इम्पोर्टेंट ये कि वायसराय की कार्यकारिणी में दो भारतीय सदस्यों को शामिल किया गया। उसके बाद देखा 1919 का अधिनियम, मॉन्टेस्क्यू चेम्सफोर्ड और उत्तरदायी शासन की है वो स्थापना की इसमें बात की गई। प्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली को अपनाया गया, विकेंद्रीकरण पर है वो बल दिया गया। इसके तहत सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली का दायरा भी बढ़ा दिया और भारत सचिव के राजस्व को है वो भारत के स्थान पर ब्रिटिश से दिया जाने लगा। केंद्र में द्विसदनीय व्यवस्था, प्रांतों में द्वैत शासन को अपनाया गया और द्वैत शासन का जनक लियोनार्ड कार्टिस को कहा जाता है। केंद्रीय बजट को राज्य बजट से अलग कर दिया गया। लोक सेवा आयोग का गठन किया गया और 1 अप्रैल 1921 से प्रांतों में द्वैत शासन स्टार्ट हुआ और महिलाओं को मताधिकार, और जो मताधिकार दिया गया था वो भी सीमित मताधिकार था और हर 10 वर्ष के बाद है वो जांच करने के लिए वो वैधानिक आयोग का गठन किया गया। उसके बाद देखा हमने 1935 का अधिनियम जिसमें 321 अनुच्छेद थे, 10 अनुसूचियां थी और 14 भागवर्णी थे। इससे पहले साइमन कमीशन आया था और नेहरू रिपोर्ट और गोलमेज सम्मेलन के बाद है वो इस अधिनियम को लाया गया था। और अखिल भारतीय संघ की स्थापना का प्रावधान, शक्तियों का विभाजन, प्रांतों में द्वैशासन व्यवस्था की जगह अब केंद्र में द्वैशासन ले आए और सांप्रदायिकता का और विस्तार किया गया। और अठारह सौ अट्ठावन में जो भारत परिषद गठित की गई थी उसको भी इस अधिनियम के तहत है वो समाप्त कर दिया गया। आरबीआई का गठन, उन्नीस सौ सैंतीस में संघीय न्यायालय की स्थापना और राज्य सेवा आयोग और संयुक्त सेवा आयोग की स्थापना की गई। ये था। एक हमने देखा था कि सत्रह सौ चौहत्तर में कलकत्ता में भी उच्चतम न्यायालय की स्थापना कर दी गई, वो अलग था। और जो अभी हमारा सुप्रीम कोर्ट है वो उन्नीस सौ सैंतीस के संघीय न्यायालय वाला ही है। Please do like share subscribe our YouTube channel. और आपको वीडियो अच्छा लगा तो सारे दोस्तों के साथ शेयर करें और आपको कोई सुझाव है आपका तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करें और वीडियो अच्छा लगे तो सबके साथ शेयर करें। आप हमें Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, Facebook Page पे भी फॉलो कर सकते हैं और Telegram पे भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you for watching.